Hello friend, welcome back to study wire YouTube channel. और ये environment shikshanshastra का लेक्चर नंबर सेकंड है, जो हम टोटल 100 क्वेश्चन कवर करा रहे हैं। उसमें पहला लेक्चर अपलोड कर चुके हैं और ये सेकंड लेक्चर होगा और एक लेक्चर इसका और आएगा, ठीक है, जिसमें हम total number of 100 question discuss करेंगे। और ये सारे ऐसे क्वेश्चन होंगे जो कि पेपर में आने की मैक्सिमम संभावना होगी और ये सारे क्वेश्चन जितने अभी तक हमने पढ़ा उस आधार पर इन 100 क्वेश्चनों को सिलेक्ट किया है, ठीक है। और कोशिश करिए इस 100 क्वेश्चन को अगर आप कर लेते हैं तो आपको काफ़ी कुछ हेल्प जरूर मिलेगी पेपर में और आप एक अच्छा स्कोर कर पाएंगे, जो कि आपके टोटल 10 से 12 क्वेश्चन जो आने वाले हैं शिक्षण शास्त्र के, ठीक है। और प्राथमिक शिक्षा भर्ती परीक्षा मतलब कोई भी हो सकता है, जैसे CTET और अदर जो भी राज्यों के टेट होते हैं उस टेट में भी इसको यूज़ आप कर सकते हैं, ठीक है। और कोशिश करिए यार कि आप लेक्चर लगाओ तो हर क्वेश्चन को आप खुद से सॉल्व करें और फिर उसके बाद आप आंसर लगाएं और उसके बाद मेरे द्वारा बताए गए आंसर को मैच करें और फिर अंत में ये देखें कि आपके टोटल कितने मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है। और कम से कम 25 प्लस मार्क्स आपके आने चाहिए, क्योंकि इसमें total number of question 30 question होंगे। तो आइए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हो जाएगा कि सहयोगात्मक अधिगम में पुराने एवं अधिक, ठीक है, ये अधिक दक्ष आएगा, ठीक है, अधिक दक्ष विद्यार्थी छोटे एवं कम कुशल विद्यार्थी का आकलन करते हैं, ठीक है। तो पहला ऑप्शन यहाँ दे रखा है समूह में द्वंद्व, सेकंड हो जाएगा गहन प्रतियोगिता और थर्ड हो जाएगा उच्च उपलब्धि एवं स्वर गरिमा और फोर्थ हो जाएगा उच्च नैतिक विकास। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। हम ये बोल सकते हैं कि सहयोगात्मक अधिगम में पुराने एवं अधिक दक्ष विद्यार्थी छोटे एवं कम कुशल विद्यार्थियों का उच्च उपलब्धि और स्वर गरिमा का आकलन करते हैं, ठीक है, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी होगा इसका right answer. Question number second हो जाएगा प्राथमिक स्तर पर बच्चों को आकलन करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका है, ठीक है। जो प्राथमिक स्तर होता है उसमें बच्चों के आकलन करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका है। तो पहला ऑप्शन आ जाएगा गृह कार्य, सेकंड हो जाएगा योगात्मक कार्य, सेकंड हो जाएगा पोर्टफोलियो और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा अधिक परीक्षाएं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। पोर्टफोलियो के द्वारा हम छोटे बच्चों के आकलन का सर्वश्रेष्ठ तरीका होगा, मतलब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है, और वो भी प्राथमिक स्तर पर। अगला क्वेश्चन नंबर थर्ड हो जाएगा कि एक शिक्षक पढ़ाते समय श्रव्य दृश्य सामग्री एवं शारीरिक गतिविधियां का प्रयोग करता है क्योंकि यह, ठीक है, तो क्या क्या कर रहा है देखो, पढ़ाते समय श्रव्य सामग्री, दृश्य सामग्री और शारीरिक गतिविधियों का प्रयोग कर रहा है। तो इससे होता क्या है यार, तो ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर होगा अधिक अधिगम वृद्धि में अधिकतर इंद्रियों का प्रयोग करते हैं, ठीक है, मतलब देखने के लिए अलग इंद्रिय का प्रयोग, सुनने के लिए अलग इंद्रिय का प्रयोग, वैसे खेलने के लिए अलग, इसीलिए अधिगम में वृद्धि होती है और अधिकतम इंद्रियों का प्रयोग करता है। इसी आधार पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा राइट आंसर। चाहो तो आप तीनों ऑप्शन पढ़ सकते हैं। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ।
कि खालिस्तान, ठीक है, ब्लैंक के अलावा निम्नलिखित पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने की विधियां है। मतलब ये जो चार विधियां हैं इसमें से, ठीक है, कौन सी विधि के अलावा सभी के सब पढ़ाने योग्य विधियां हैं, मतलब पर्यावरण पढ़ाने की विधियां हैं। तो देखो पहले यार सहयोगात्मक अधिगम, ठीक है, ये भी पर्यावरण पढ़ाने की विधि है। सेकंड हो जाएगा निर्देशित खोज, ये भी हो जाएगा। और फोर्थ है समस्या समाधान, ये भी पर्यावरण पढ़ाने की विधि है। परंतु ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर, मतलब व्याख्यान द्वारा स्पष्ट करने के अलावा निम्नलिखित पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने की विधियां, मतलब ये जो व्याख्यान द्वारा हम पर्यावरण को नहीं पढ़ाते हैं, ठीक है, बाकी इन तीनों विधियों द्वारा पढ़ाया जाता है। क्वेश्चन नंबर पांचवा हो जाएगा कि वह विधि जो देखकर सीखने के सिद्धांत पर आधारित है, ठीक है, ऐसी कौन सी विधि है जो कि देखकर सीखने के सिद्धांत पर आधारित है। तो पहला ऑप्शन है निरीक्षण विधि, सेकंड है संकेंद्रीय विधि, थर्ड हो जाएगा क्रियात्मक विधि और फोर्थ हो जाएगा सामाजिक समाज मिति विधि, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है इसका राइट आंसर निरीक्षक विधि, और निरीक्षक विधि में ही, निरीक्षण विधि में ही देखा जाता है वस्तु को, ऑब्जेक्ट को या अपने आसपास के वातावरण को, और उस आधार पर सीखते हैं, इसीलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा इसका राइट आंसर कि देखकर सीखने के सिद्धांत पर आधारित विधि हो जाएगी निरीक्षण विधि। अगला हो जाएगा क्वेश्चन नंबर छठवां कि प्रयोजना विधि के रूप रेखा सर्वप्रथम प्रस्तुत की थी, ठीक है, प्रयोजना विधि के रूप रेखा सर्वप्रथम प्रस्तुत की थी। तो पहला हो जाएगा किलपैट्रिक, सेकंड है जॉन ड्यूवी और थर्ड हो जाएगा मॉन्टेसी और फोर्थ ऑप्शन है स्किनर, ठीक है। तो यार देखो जब आप इसे लगाओगे तो कुछ लोग इसका जॉन ड्यूवी लगा रहे होंगे और कुछ लोग किलपैट्रिक लगाते होंगे, वैसे वैसे इसका रियल आंसर होगा किलपैट्रिक, ठीक है। हम ये बोल सकते हैं यार कि जो प्रयोजना विधि है इसका जो विचार सबसे पहले जॉन पैट्रिक ने दिया था, सॉरी जॉन ड्यूवी ने दिया था सबसे पहले क्या विचार, परंतु सबसे पहले इसको विधिवत प्रस्तुत की थी कौन ने, किलपैट्रिक ने, ठीक है, अठारह उन्नीस सौ अठारह में। इसीलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर है कि प्रयोजना विधि के रूप में रेखा, सॉरी प्रयोजना विधि की रूपरेखा सर्वप्रथम प्रस्तुत की थी कौन ने, किलपैट्रिक ने, परंतु विचार दिया था कौन ने, जॉन डीवी ने। तो इस आधार पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट है इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर सातवां हो जाएगा कि वह प्रोजेक्ट वह प्रोजेक्टर जिसमें बच्चों के चाक्षु संपर्क बना रहता है तथा जिसमें वस्तु की परछाई वक्ता के पीछे बनती है कहलाता है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा ओवरहेड प्रोजेक्ट, सेकंड है स्लाइड प्रोजेक्ट, थर्ड हो जाएगा फिल्म प्रोजेक्ट और फोर्थ हो जाएगा एपिडाई स्कोप, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा इसका राइट आंसर कि हम ये बोल सकते हैं कि ओ पी एच, ठीक है, इसी को बोलते हैं O sorry O H P, O H P का मतलब हो जाएगा ओवरहेड प्रोजेक्ट, ठीक है, जिसमें किसी भी विषय वस्तु को स्पष्ट करने के लिए दर्पण के रिफ्लेक्ट करते, दर्पण से रिफ्लेक्ट करते हैं, जिससे वह सिर्फ चक्षु संपर्क रखता है, बनता है, बल्कि इसकी परछाई भी नजर आती है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठवां कि कक्षा में सहायक सामग्री का प्रयोग करते समय ध्यान रखने योग्य बिंदु है। ठीक है, मतलब अगर हम कक्षा में सहायक सामग्री का यूज़ कर रहे हैं तो उसमें ध्यान रखने योग्य बिंदु है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा सहायक सामग्री पूरे समय तक प्रदर्शित की जाए, सेकंड है सहायक सामग्री निर्धारित समय पर दिखाकर हटा ली जाए, और थर्ड हो जाएगा सहायक सामग्री प्रकरण प्रकरण से संबंधित हो, और फोर्थ है सहायक सामग्री देखने में सुंदर हो। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर कि सहायक सामग्री निर्धारित समय पर दिखाकर हटा ली जाए यदि हम सहायक सामग्री का पढ़ाने में यूज़ कर रहे हैं तो। अगला क्वेश्चन नंबर नौवा हो जाएगा कि शैक्षिक प्रक्रिया में में तीन प्रमुख अंग है। ठीक है, हम ये बोल सकते हैं कि शैक्षणिक शैक्षिक प्रक्रिया के तीन प्रमुख अंग कौन से हैं। ठीक है, तो पहला ऑप्शन है यहाँ पर उद्देश्य, शिक्षक एवं मूल्यांकन। सेकंड ऑप्शन हो जाएगा विद्यालय, समुदाय एवं सरकार, और थर्ड ऑप्शन हो जाएगा उद्देश्य, अध्ययन अध्ययन अध्यापन, परिस्थितियां और मूल्यांकन। तो यार ऑप्शन नंबर सी ही इसका राइट आंसर है कि जो शैक्षिक प्रक्रिया होती है उसके तीन प्रमुख अंग हो जाएंगे, कौन से? उद्देश्य, सेकंड हो जाएगा अध्ययन, अध्यापन, परिस्थितियां, और थर्ड हो जाएगा मूल्यांकन। ठीक है, इसी आधार पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर दसवां कि दल शिक्षण का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था। ठीक है, जो दल शिक्षण का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था तो पहला ऑप्शन है भारत में, सेकंड है रूस में, थर्ड है अमेरिका में, और फोर्थ हो जाएगा ब्रिटेन में। तो यार ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर, अमेरिका में। ठीक है, और अमेरिका में कोलंबिया विश्वविद्यालय में इसकी पूरी जो प्रक्रिया की गई थी। अगला क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा कि मॉन्टेसरी स्कूल में किस आयु वर्ग के बालकों को अध्ययन की व्यवस्था मदर मॉन्टेसरी ने की थी। ठीक है, मॉन्टेसरी स्कूल जब बनाया था, ठीक है, मदर मॉन्टेसरी ने, तो किस आयु वर्ग के बच्चों को वहाँ रखती थी? तो ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा दो से सात वर्ष, सेकंड है चार से आठ वर्ष, और थर्ड है छः से नौ वर्ष, और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा तीन से छः वर्ष। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा इसका राइट आंसर। ठीक है, मॉन्टेसरी स्कूल में रहते थे किस आधार किस आयु वर्ग के बच्चे? तो दो से सात आयु वर्ग के। अगला हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारहवा कि वास्तविक चिंतन, प्रयोग एवं निरीक्षण पर आधारित विधि है। ठीक है, वास्तविक चिंतन, प्रयोग और निरीक्षण पर आधारित विधि है। तो पहला हो जाएगा निगमन, सेकंड है प्रयोजना, थर्ड है व्याख्यान, और फोर्थ है प्रयोगशाला। ठीक है, तो हम ये बोल सकते हैं कि वास्तविक वास्तविक चिंतन, प्रयोग और निरीक्षण पर आधारित जो विधि हो जाएगी वो हो जाएगी प्रयोगशाला विधि, मतलब ऑप्शन नंबर डी है इसका राइट आंसर। ठीक है, यहाँ पर सारी चीजें आप चिंतन भी होता है, प्रयोग, निरीक्षण, सारी चीजें होती है। अगला क्वेश्चन नंबर तेरहवा की परंपरागत शिक्षण विधि। ठीक है, जो परंपरागत शिक्षण विधि कौन सी है? तो पहला हो जाएगा व्याख्यान विधि, सेकंड है प्रयोजना विधि, थर्ड हो जाएगा पर्यवेक्षण विधि, और फोर्थ है खेल विधि। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा राइट आंसर, व्याख्यान विधि को ही हम क्या बोलते हैं, परंपरागत विधि कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर चौदह हो जाएगा कि हर्बर्ट की पाठ योजना विधि में वर्तमान में कितने पद है। ठीक है, जो हर्बर्ट की पाठ योजना विधि है इसमें वर्तमान में कितने पद है, तो पहला ऑप्शन है तीन, सेकंड है चार, फोर्थ है पाँच और फोर्थ सॉरी थर्ड ऑप्शन पाँच और फोर्थ ऑप्शन आठ। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सॉरी ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा राइट आंसर पाँच। ठीक है, हम ये बोल सकते हैं कि हर्बर्ट की जो पाठ योजना में प्रस्तावना होती है, टोटल इसमें पांच पद हुआ करते। तो पहला था प्रस्तावना, सेकंड है प्रस्तुतिकरण, थर्ड है तुलना और फोर्थ है सामान्यीकरण। ठीक है, और इस और पांचवा हो जाएगा प्रयोग को पंचपदी कहा जाता है। अगला हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा कि सामाजिक विषय को कहा जाता है। ठीक है, जो सामाजिक विषय को कहा जाता है तो पहला ऑप्शन हो जाएगा सामाजिक विज्ञान, सेकंड ऑप्शन है सामाजिक अध्ययन, थर्ड ऑप्शन है सामाजिक ज्ञान और फोर्थ है यह सभी। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। हम ये बोल सकते हैं यार इसको टोटल तीन चरणों में बांटा जाता है। जब पहली से पांचवी तक हम इसे पढ़ाते हैं तो इसको पर्यावरण अध्ययन बोलते हैं, जब छठवीं से आठवीं तक पढ़ाते हैं तो इसे कहा जाता है सामाजिक विज्ञान, और जब नौवीं से दसवीं तक पढ़ाया जाता है इसको सामाजिक अध्ययन कहते हैं। इसी आधार पर डी इसका राइट आंसर है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलहवां कि व्यक्तिगत अनुदेशन प्रणाली के प्रमुख प्रवर्तक थे। ठीक है, जो व्यक्तिगत अनुदेशन प्रणाली के प्रमुख प्रवर्तक थे तो पहला ऑप्शन हो जाएगा Fred S Keller, second option हो जाएगा यहाँ पर रॉबर्टसन, थर्ड ऑप्शन है गेज और फोर्थ ऑप्शन है आल पोर्ट। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा इसका right answer Fred S Keller. ठीक है, व्यक्तिगत अनुदेशन प्रणाली के प्रमुख प्रवर्तक कौन थे तो Fred S Keller. Question number सत्रहवां हो जाएगा यहाँ कक्षा का मेधावी बालक जो संगीत में सॉरी गलत संगति हो जाएगा वैसे, है ना, यहाँ कि कक्षा का मे, मेधावी बालक जो कि गलत संगति में पड़ जाता है, यहाँ पर आ जाएगा गलत संगति में पड़ जाता है, आप अध्यापक के रूप में क्या करेंगे। ठीक है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा उसे डांटेंगे, सेकंड है उसकी उपेक्षा करेंगे, थर्ड ऑप्शन है उसके माता पिता से मिलेंगे और फोर्थ ऑप्शन है उसे प्रेम पूर्वक समझाएंगे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका राइट आंसर कि अगर कोई भी एक बालक जो कि या तो मेधावी बालक हो या जैसा भी बालक हो, अगर वो गलत संगति में पड़ जाता है तो उसे प्रेम पूर्वक समझा कर ही उसका समाधान किया जाता है। अगला हो जाएगा क्वेश्चन नंबर अठारहवां कि पाठ्यक्रम निर्माण का सिद्धांत है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा क्रियाशीलता का सिद्धांत, सेकंड है विविधता का सिद्धांत, थर्ड है उपयोगिता का सिद्धांत और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा उपयुक्त सभी। ठीक है, तो पाठ्यक्रम निर्माण का जो सिद्धांत हो जाएगा उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका राइट आंसर। मतलब इसके अंदर क्रियाकलाप का सिद्धांत, क्रियाशीलता का सिद्धांत भी होता है, विविधता का सिद्धांत भी होता है और उपयोगिता का भी होता है। इसी आधार पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। अगला देखते हैं यार क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां की ऐसे समाधान जिसमें बालक के दृश्य और श्रव्य दोनों ही इंद्रियों का प्रयोग होता है, मतलब देखने में भी और सुनने में भी, दोनों इंद्रियों का जब यूज होगा तो कौन सी विधि होगी, तो सॉरी उसमें क्या होगा, तो वह कहलाती है क्या, दृश्य श्रव्य सामग्री। ठीक है, मतलब ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा राइट आंसर, क्योंकि इस विधि में वो देखता भी और सुनता भी है, और जिसमें सिर्फ देखते ही देखता है तो वो दृश्य विधि होगा, दृश्य सामग्री, और जिसमें सुनता ही सुनता है ओनली तो वो श्रव्य सामग्री होगा। मतलब दृश्य श्रव्य सामग्री के अंतर्गत क्या जाएगा, तो टेलीविजन। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर बीसवा की चार्ट बनाते समय किस बात पर ध्यान रखना चाहिए। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा चार्ट भड़कीले होना चाहिए, तो यार ये तो ऐसा हो ही नहीं सकता। सेकंड है एक चार्ट अनेक उद्देश्यों पर होना चाहिए, ठीक है, तो कचरा हो जाएगा, ठीक है, ये भी नहीं हो सकता। तो ऑप्शन नंबर सी ही इसका राइट आंसर होना चाहिए, एक चार्ट एक ही उद्देश्य पर होना चाहिए, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी ही इसका राइट आंसर है कि जब चार्ट बनाते हैं तो उसका एक कोई ना कोई एक ही उद्देश्य होना चाहिए। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीसवा की वही प्रश्न अच्छे माने जाते हैं जो, ठीक है, मतलब किस प्रकार के प्रश्न जो कि अच्छे माने जाते हैं। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा अत्यंत कठिन हो, सेकंड जो अत्यंत सरल हो, थर्ड है जिनके उत्तर तर्कयुक्त हो, और फोर्थ है जिनके उत्तर बड़े हो। ठीक है यार, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। I hope सब भी यही लगा रहे होंगे, क्योंकि जिसके उत्तर तर्कयुक्त होते हैं उसे ही हम अच्छे प्रश्न मानते हैं। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारहवां कि प्रयोगशाला में कार्य करते समय विद्यार्थी किस विधि का अनुसरण करता है। ठीक है, मतलब प्रयोगशाला में अगर वो प्रैक्टिकल कर रहा है तो यार हम जानते हैं आगमन विधि होती है, जहाँ पर प्रैक्टिकल होता है वो आगमन विधि, मतलब ऑप्शन नंबर फर्स्ट है राइट आंसर। परंतु जहाँ थ्योरी और फार्मूला का पहले से यूज मतलब बने हुए रहते हैं उसका यूज करते हैं तो उसे निगमन विधि कहते हैं, परंतु जहाँ पर प्रयोग होता है वो आगमन विधि होती है। अगला देखते हैं ह्यूरोस ह्यूरिस्को शब्द का है, ठीक है, ह्यूरिस्को शब्द का अर्थ है, ठीक है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा समझना, सेकंड है चिंतन करना, थर्ड है सोचना, सोचना समझना, और फोर्थ है खोजना। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाए इसका हो जाएगा राइट आंसर, खोज करना। ठीक है, खोज करना है किसका, तो ह्यूरिस्को शब्द का अर्थ। अगला हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की बहुत बड़े समूह के लिए कौन सी विधि, ठीक है, कौन सी शिक्षण विधि प्रयोग नहीं की जा सकती। ठीक है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा समूह सर, समूह चर्चा, सेकंड है दल शिक्षण, थर्ड है व्याख्यान विधि, और फोर्थ है ह्यूरिस्टिक विधि। ठीक है, तो ह्यूरिस्टिक विधि का हम बड़े समूह में पढ़ाने के लिए यूज नहीं करते, तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर पच्चीसवा हो जाएगा कि राष्ट्र शिक्षकों से यह अपेक्षा करता है कि, ठीक है, मतलब क्या उम्मीद करता है राष्ट्र अपने शिक्षकों से। पहला ऑप्शन हो जाएगा पूर्वाग्रह रहित एवं पक्षपात रहित होकर समर्पित ढंग से बालक बालक होकर बहुमुखी विकास करे। ठीक है, मतलब बालकों का बहुमुखी, यहाँ से बालकों हो जाएगा, बालकों का बहुमुखी विकास करें। सेकंड ऑप्शन हो जाएगा ट्यूशन करने वाले छात्रों को, तो यार ट्यूशन करने वाले छात्रों को अतिरिक्त अंक प्रदान करने का प्रलोभन ना दे, तो ऑप्शन नंबर ये तो गलत हो जाएगा, ट्यूशन की तो बात होनी ही नहीं चाहिए कोई भी टीचर अगर आप है तो, ठीक है। थर्ड ऑप्शन है छात्रों को ट्यूशन के लिए मजबूर एवं प्रेरित ना करें, तो यार हम तो ट्यूशन की बात हमको करना ही नहीं है क्लास में, तो ये भी हो जाएगा गलत। तो फोर्थ ऑप्शन है अपने शिक्षण कार्य को पूरी पवित्रता से संपन्न करें, तो यार पवित्रता से संपन्न करने से अच्छा है कि वो बिना पक्षपात रहित, ठीक है, पूर्वाग्रह रहित, पक्षपात रहित होकर समर्पित ढंग से बालकों को बहुमुखी विकास करे। ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा राइट आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 26 हो जाएगा कि कौन सा गुण वस्तुनिष्ठ परीक्षा का नहीं है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा वैध, सेकंड हो जाएगा विश्वसनीय, थर्ड हो जाएगा मापन और फोर्थ हो जाएगा वस्तुनिष्ठ, ठीक है। तो कौन सा गुण वस्तुनिष्ठ परीक्षा का नहीं है, ठीक है। तो वैसे यहाँ जो वस्तुनिष्ठ लिखा जाए ये है यार व्यक्तिनिष्ठ, ठीक है, ये हो जाएगा जो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। मतलब जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न होते हैं उनका वैध, विश्वसनीयता और मापन ये तीनों गुण तो होते हैं, पर एक ऑप्शन यहाँ लिखा नहीं है व्यक्तिनिष्ठ, जो कि एक वस्तुनिष्ठ परीक्षा का नहीं है, मतलब ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर, पर उसकी जगह व्यक्तिनिष्ठ आएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईसवां देखते हैं कि प्रादेशिक विधि के प्रवर्तक है, ठीक है, प्रादेशिक विधि के प्रवर्तक है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा हर्बर्टसन, सेकंड है किलपैट्रिक, थर्ड है एच एच एचिसन, ठीक है, और थर्ड ऑप्शन हो जाए, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा डीवी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है इसका राइट आंसर हर्बर्टसन, जो कि प्रादेशिक विधि के प्रवर्तक है। क्वेश्चन नंबर 28 हो जाएगा कि दल शिक्षण का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था, ठीक है। तो पहला ही ऑप्शन इसका राइट आंसर है हार्वर्ड विश्वविद्यालय में अठा उन्नीस सौ पचपन में, ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा right answer. Question number 29 हो जाएगा कि स्किनर और थार्नडाइक ने अधिगम के लिए मूल घटक किसे माना है, ठीक है। जो स्किनर और थार्नडाइक दोनों ने अधिगम के लिए मूल मूल घटक किसे माना है। पहला ऑप्शन हो जाएगा व्यवहार को, सेकंड है पुनर्बलन, थर्ड ऑप्शन है शिक्षण और फोर्थ है अभिप्रेरणा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा इसका राइट आंसर, पुनर्बलन को स्किनर और थार्नडाइक दोनों ने ही अधिगम का मूल घटक माना है। आखिरी क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीसवा कि अध्यापक की सर्वाधिक उपयुक्त रूप मानी जाती है, ठीक है। जो अध्यापक की सर्वाधिक उपयुक्त रूप मानी जाती है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा अभिभावक से, सेकंड है समाज सुधारक से, थर्ड है माली से और फोर्थ ऑप्शन है राष्ट्र नायक से, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका राष्ट्र नायक से, ठीक है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, अगले लेक्चर में फिर मुलाकात होगी, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।